हेलो एवरीवन, आज हम बात करते हैं रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर की। रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर का मीनिंग समझते हैं इस वीडियो में, बस छोटी सी वीडियो बनाते हैं मीनिंग समझने के लिए। रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर का मतलब होता है कि कोई पार्टनर अपनी मर्ज़ी से कहीं ना कहीं अब वो फर्म छोड़ना चाहता है, पार्टनरशिप फर्म बिजनेस को छोड़ना चाहता है, रीज़न कोई भी हो सकती है। तो अगर वो अपनी मर्ज़ी से फर्म बीच में छोड़ देता है तो उसको हम बोलते हैं रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर, ठीक है। और यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं आपकी बुक में बता रखा है, आपके सिलेबस में हो सकता है कि थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ जाए अगर, तो आपको पूछ सकते हैं कि एक पार्टनर रिटायर कब कब हो सकता है। तो तीन बातें आपको ध्यान रखनी है। पहला कि अगर ऑलरेडी कोई रिटर्न या ओरल एग्रीमेंट हो रखा है पहले से सभी पार्टनर्स का कि ये जो पार्टनर है अब रिटायर होगा इस वक्त पे, या जब इतना काम हो जाएगा तब, या जब इतना टाइम हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं यानी कि ऑलरेडी कोई एग्जिस्टिंग एग्रीमेंट है, उस वजह से ये पार्टनर जो है रिटायर हो रहा है, तो ये पहला एक तरीका हो गया कि कोई पार्टनर जो है रिटायर हो सकता है। दूसरा ये है कि अगर सपोज़ वो इच्छा जाहिर करे कि वो रिटायर होना चाहता है और कहीं ना कहीं पार्टनरशिप पर्टिकुलर पार्टनरशिप है, यानी कि वो वैसे तो बीच में जब भी चाहे रिटायर नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी अगर वो इच्छा जाहिर कर रहा है कि वो रिटायर होना चाहता है और पुराना कोई एग्रीमेंट भी नहीं है, लेकिन अभी अचानक से वो इच्छा जाहिर कर रहा है और अगर सारे पार्टनर्स मान जाते हैं कि ठीक है कोई बात नहीं, आप रिटायर होना चाहते हैं तो आप रिटायर हो जाइए, यानी कि अगर सभी पार्टनर्स अग्री करें तो कोई भी पार्टनर जो है वो रिटायर हो सकता है। और तीसरा है कि अगर पार्टनरशिप इस तरह की है कि यानी कि पार्टनरशिप एट will है, तो इस तरह की पार्टनरशिप में हर पार्टनर के पास राइट होता है कि वो जब भी चाहता है तब वो रिटायर हो सकता है। सिंपली उसको एक नोटिस देना होगा पार्टनरशिप को कि वो रिटायर होना चाहता है और वो रिटायर हो रहा है, और उसके बाद वो रिटायर हो जाएगा। एक डेट सेट की जाएगी कि कब से उसको रिटायर माना जाएगा और फिर वो रिटायर माना जाएगा, रिटायर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक मतलब है रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर का। और एक बात और ध्यान रखना कि रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर होते ही एक न्यू पार्टनरशिप डीड बनेगी और इसी को हम बोलते हैं reconstitution of partnership firm. Basically अगर किसी भी वजह से, चाहे चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग हो रहा है एग्जिस्टिंग पार्टनर्स में, या कोई नया पार्टनर आ रहा है, या कोई एग्जिस्टिंग पार्टनर रिटायर या उसकी डेथ हो रही है, तो कहीं ना कहीं एक नई पार्टनरशिप डीड बनती है और इस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं कि रिकॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है पार्टनरशिप फर्म का। रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है? री मतलब नए सिरे से, कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि वो एक लीगल डॉक्यूमेंट, एक रिटन डॉक्यूमेंट जो है बनेगा, यानी कि पार्टनरशिप डीड, जो कि गवर्न करेगा राइट्स और ड्यूटीज़ को सभी पार्टनर्स की एक दूसरे के प्रति और फर्म के प्रति और आउटसाइडर्स के प्रति। तो कहीं ना कहीं रिकॉन्स्टिट्यूशन मतलब नए सिरे से जो है कहीं ना कहीं जब भी इस तरह का चेंज होगा, चेंज इन पीएसआर या एडमिशन या रिटायरमेंट या डेथ, तो ये सारे एक तरह से केसेज हैं, इवेंट्स हैं जब एक नई पार्टनरशिप डीड जो है अब हमें बनानी पड़ेगी और इस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, ठीक है। तो एक बात ध्यान रखना, retirement, admission, change in PSR, ये सारे एग्जांपल्स हैं रिकॉन्स्टिट्यूशन के, क्योंकि यहाँ पे पार्टनरशिप जो फर्म बिजनेस है वो कंटिन्यू करेगा, बस हाँ जिस तरह से करा जा रहा था और जो पार्टनरशिप डीड थी जो गवर्न कर रही थी सभी राइट्स और ड्यूटीज़ को, वो चेंज हो जाएगी, ठीक है। ऑब्वियसली जब कॉम्पोजिशन चेंज होगा, यानी कि पार्टनर्स बढ़ेंगे या घटेंगे या उन्हीं में ही जो है थोड़ा सा जो है हम टर्म्स एंड कंडीशंस चेंज करना चाह रहे हैं, तो ऑब्वियसली एक नई पार्टनरशिप डीड की ज़रूरत पड़ेगी और पुरानी वाली पार्टनरशिप डीड जो है वो नल एंड वॉइड हो जाएगी। अब उसका मतलब जो है कोई यूज़ नहीं रह जाएगा, ना उसकी बातों को हम मानेंगे। तो ये एक लास्ट बात ज़रूर ध्यान रखना कि Retirement of Partner भी वन ऑफ द इवेंट्स है रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म का, क्योंकि एक नई पार्टनरशिप डीड बनेगी अब, ठीक है। ओके, अगर एक या दो मार्क में ये क्वेश्चन अगर आपको आता है, बाई चांस ये है कि वैसे थियोरेटिकल क्वेश्चन आएगा रिटायरमेंट के मीनिंग से, लेकिन अगर आ जाता है तो आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। सो एक बार अब आप एक बार अपनी बुक से रीड करोगे या ऑनलाइन जो नोट्स हैं वो रीड करोगे तो आपको आराम से जो पढ़ी हुई चीज़ है वो समझ आ जाएगी। हर टॉपिक को चाहे वो छोटा हो चाहे वो बड़ा हो, समझने की कोशिश करना, और उसके बाद जब भी आप उसको रीड करोगे तो ऐसा लगेगा कि आपको ये चीज़ पता ही थी, और इससे आपको वो चीज़ इंग्लिश में फ्रेम करने में हेल्प मिलेगी ऑन the spot. अगर वो चीज़ आपको अच्छे से समझ आ चुकी है तो वो आप आराम से फ्रेम कर पाओगे, ठीक है। So thank you so much, मिलते हैं हम अगली वीडियो में। कोई भी बात हो, कोई भी सजेशन हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना। Okay, bye, thank you.